हेलो फ्रेंड्स, मैं विश्वजीत दास मेरे यूट्यूब चैनल मास्टर जी की कहानी में आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम लोग जिस सीरीज पे ये स्टोरी बनाएंगे वो है बहुत पुराने ज़माने की भारत की खून और खूनियों की कहानी। पहले मैं ये वीडियो शूट करना चाहता था बंगाली में, पर आखिर में मैं ये डिसीजन लिया कि हिंदी में ये वीडियो करता हूँ क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। तो मेरे वीडियो में, मेरे एक्सेंट में कुछ बंगाली फ्लेवर आपको मिलेंगे, उनके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। फ्रेंड्स, ये कहानी जिस टाइम की है वो टाइम है 1873। पूरे बंगाल में उस टाइम पे তারকেশ্বর মন্দির की कथा पूरी घर घर में होती थी। भक्तों की श्रद्धा की एक प्रतीक बन चुकी थी ये मंदिर। इस मंदिर के बगल में कुमरुल गांव हुआ करता था। एक दिन सारे बंगाल में ये समाचार पत्र और लोगों की मुंह में ये बात आ गई कि एक भोला भाला इंसान अचानक अपने बहुत प्यार करने वाली पत्नी का सर धड़ से अलग कर देता है और अपने आप को कानून के हवाले कर देता है। ये चौंकाने वाली और अचानक ऐसे ही रोमांचकर घटना सारे बंगाल की लोगों की दिल दहला देता है। इसके पीछे की कहानी अब हम जानेंगे। তারকেশ্বর মন্দির में आसपास के जमींदार और राजा बहुत सारे निष्कर जमीन और उपहार भेंट करते थे और यहाँ के जो प्रधान पुरोहित Mahant लोग होते थे वो ये जमीन और उपहार भोग करते थे। उस टाइम के जब प्रधान पुरोहित थी मोहन गिरी महाराज, उनकी लालसा और कामना बहुत बड़ा था। उनके पास ऐसे बहुत सारे लड़कियां थी जिसे वो भोग करते थे। तारकेश्वर के पास एक छोटा सा गांव कुमरुल में नीलकमल मुखोपाध्याय एक गरीब ब्राह्मण रहते थे। नीलकमल मुखोपाध्याय की पहली पत्नी की देहांत के बाद उन्होंने दूसरी शादी की। पहली पत्नी से उनका एक बेटी थी जिसका नाम है Elokesi. दूसरी पत्नी से भी उनकी एक बेटी हुई। हमारी कहानी की नायिका है Elokesi.
ये नीलकमल मुखोपाध्याय की पत्नी मंदाकिनी दूसरी पत्नी है। ये मोहन चंद्रगिरी महाराज के बहुत करीबी थी और उनसे उनका नाजायज संपर्क था। जैसे जैसे समय बीतता गया, Elokesi बड़ी होती गई। Elokesi बहुत सुंदर थी। जैसे जैसे उसका उम्र बढ़ता गया, उसके पिताजी का चिंता भी बढ़ता गया, क्योंकि वो गरीब था, अपनी बेटी की शादी के लिए उसके पास ज़्यादा पैसा नहीं था। आखिर में उन्होंने एक अनाथ ब्राह्मण नवीन चंद्र चट्टोपाध्याय से Elokesi की शादी करवा दिया। नवीन चंद्र कलकत्ता में प्रेस में काम करते थे। कलकत्ता में रहने की उनके पास कुछ खास सुविधा नहीं थी। इसके लिए वो शादी के बाद अपने पत्नी Elokesi को गांव में ही अपने पिता माता के पास रहने के लिए छोड़ दिया। हफ्ते के अंत में वो कलकत्ता से कुमरुल आते थे, अपने पत्नी से समय बिताते थे, फिर सोमवार को वो कलकत्ता काम में लौट जाते थे। यह समय उनके जीवन के लिए बहुत आनंददायक था। अब ऐसे ही समय बढ़ता गया। आगे एक दिन एक शाम को Elokesi नहा के गांव के रास्ते से घर आ रही थी। अचानक उनका सामना हुआ मोहन चंद्रगिरी महाराज से। वो किसी काम से वो रास्ते से जा रहे थे। अचानक इतना सुंदर लड़की देख के उनके मन में काम वासना जाग उठा। लड़की Elokesi बहुत डर गई। वो तुरंत दौड़ के अपने घर चली गई। मोहन चंद्रगिरी भी पीछे पीछे जाके ये देखने में सफल हुआ कि वो किस घर में जा रही थी। उसे ये पता चल गया कि ये मंदाकिनी की घर है। वो वापस आ गए अपने प्रासाद में। फिर मंदाकिनी को बुलावा भेजा। मंदाकिनी उस रात मोहन चंद्रगिरी के आश्रम में गए। सुबह जब वो लौट के आई तब वो अपने पति से कहा कि देखो, महाराज को हमारी बेटी Elokesi बहुत पसंद आ गई। अब वो चाहते हैं कि Elokesi उनके सेवा करे। पहले तो नीलकमल दास जी ये हजम नहीं कर पाए, वो आपत्ति जता रहे थे, पर उनके पत्नी उनको ये समझा दिया कि अगर वो महाराज के बात नहीं मानते हैं तो ये गांव में रहना उनके लिए दुश्वार हो जाएगा। तो इसी डर से वो आखिर में मान गए। अगले दिन मोहन चंद्र गिरी के कहने पे मंदाकिनी ने Elokesi को सजा धजा के मंदिर ले गई। Elokesi को उसने कहा कि हम लोग मंदिर जाके पूजा करेंगे कि जल्दी तुम्हारी गोद भराई हो। पूजा के बाद वो म-, मंदाकिनी Elokesi को लेके मोहन चंद्र गिरी के आश्रम चले गए। मोहन चंद्र गिरी ने Elokesi को चरणामृत दिया। मंदाकिनी उसे ये समझा दिया कि तुम जल्दी ये पी लो बेटी, क्योंकि ये पीने से तुम्हें जल्दी भगवान का आशीर्वाद मिलेगा। Elokesi थोड़ी डरी हुई, थोड़ी सहनाई हुई, आखिर में वो चरणामृत पी ली। चरणामृत पीते ही उसका होश खो गया। होश आने के बाद Elokesi अपने आप को मोहन चंद्र गिरी के खास कक्ष में पाया। उसने देखा उसके शरीर में एक वस्त्र भी नहीं है और उसे पता चल गया कि उसके साथ बलात्कार हुआ है। वो डरी हुई और अपने दर्द से सहमाई हुई बाहर आई, अपने माँ से सब कुछ रोते बिलखते हुए कहने लगी। पर मंदाकिनी ने उसे समझाया कि अपने मुंह बंद रखने में ही भलाई है, क्योंकि अगर तुम किसी को भी ये बात कहोगे तो तुम्हें और तुम्हारे पति दोनों के लिए ये अच्छा नहीं होगा। आखिर में वो मान गई। अब वो डर से मानी या उपहार के लालच में, ये कहना मुश्किल है। अब वो हफ्ते में पांचों दिन मोहन चंद्र गिरी के आश्रम में रहने लगी। और जब नवीन कलकत्ता से कुमरू लाता था, वो घर चली जाती थी और फिर नवीन जब कलकत्ता वापस जाता था, वो वापस Mahant के आश्रम में आ जाता था।
अब ऐसे ही चलने लगा। नवीन को पहले पहले कुछ भनक नहीं लगी, पर कुछ दिन बाद कानाघुसा में ये बात नवीन चंद्र की कान में आया। तो नवीन चंद्र ने अचानक एक दिन हफ्ते के बीच में अपने ससुराल पहुंच गया। वो देखा कि Elokesi घर में नहीं है। वो अपने ससुराल वालों से पूछा कि मेरे पत्नी कहाँ है, तो उन्होंने कहा तुम्हारी पत्नी तारकेश्वर मंदिर में पूजा के लिए गए हैं। वो तुरंत तारकेश्वर मंदिर गया अपने पत्नी को ढूंढने के लिए, पर वहां उसको Elokesi नहीं मिली। वो वापस आ गया। इसी बीच में मंदाकिनी अपनी बेटी को Mohant के आश्रम से बुला लिए। जब नवीन घर पहुंचा, वो देखा कि Elokesi घर में ही है। वो जब Elokesi से पूछा कि क्या बात है, ये सब क्या सुन रहा हूं, Elokesi बहुत रोने लगी, कुछ कह नहीं पाई। नवीन और कुछ पूछना चाहता था, पर आखिर में पत्नी की आंसू ने उसे रोक दिया। रात को नवीन अपनी पत्नी से कहता है कि ठीक है, जो भी हुआ है चलो हम लोग अब कलकत्ता लौट चलेंगे, वहां पर ही रहेंगे। Elokesi बहुत खुश हुई, पर पति पत्नी की ये जो बातें हैं ये बाहर से उसकी मां मंदाकिनी सुन ली। वो तुरंत अपने पति को Mohant की आश्रम में भेज देता है। Mohant को जब पता चलता है कि अगले दिन नवीन उसकी पत्नी Elokesi को लेके कलकत्ता जाने वाला है, वो आग बबूला हो जाता है। वो अपने चेले चपाटे से कहता है कि किसी भी कीमत पे नवीन अगले दिन अपने पत्नी को लेके कलकत्ता जा नहीं पाए। अगले दिन सुबह नवीन घर से बाहर आता है कि कुछ पालकी या कोई बैलगाड़ी से वो कलकत्ता जाने का प्रबंध करे। वो ढूंढता है किसी पालकी या बैलगाड़ी को, पर उसे कुछ नहीं मिलता है। यह सब मोहन चंद्र गिरी की प्रताप है, उसकी डर है। आखिर में वो दुगना दाम देकर भी एक पालकी या कोई बैलगाड़ी पाना चाहते, चाहने की कोशिश करता है।
पर उसे नहीं मिलता। उल्टा मोहन चंद्र गिरी के जो चेले चपाटे हैं वो रास्ते में उसे काफी तंग करता है, उसे गंदी गंदी गाली देता है, उसके पत्नी को लेके बहुत गंदी गंदी बातें बोलता है, उसे वेश्या भी कहते हैं। ये बात सुन के नबीन को बड़ा दुख पहुंचता है। घर पहुंच के नबीन देखता है कि उसकी पत्नी मछली काट रही है। वो गुस्से में आग बबूला होके मछली काटने की कुल्हाड़ी से अपनी बीबी के सर धड़ से अलग कर देता है। इसके बाद नवीन अपने आप को जाके मैजिस्ट्रेट के पास सरेंडर कर देता है। ये जो कहानी है ये है तारकेश्वर हत्याकांड के पीछे की कहानी। अब आगे यह मामला कोर्ट पे पहुंचा। नवीन अपने आप को सरेंडर कर दिया, पर आगे जाके वो ये बात मानने को तैयार नहीं था कि उसने अपने पत्नी की हत्या किया है। नवीन की तरफ से ये मामला जो कोर्ट में गया तो उसकी तरफ से जो वकील खड़ा हुआ उसके नाम है उमेश चंद्र बंदोपाध्याय। ये वही उमेश चंद्र बंदोपाध्याय है जो आगे जाके नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट बन गई। नवीन अपने आप को बेगुनाह बताता है कोर्ट में, पर उसके खिलाफ काफी पुख्ता सबूत था। पर जो बंगाल की आम नागरिक है, आम जनता है, उसमें उसने जब असली घटना जानी तो मोहन चंद्र गिरी के खिलाफ जनरोष फूट उठा। सभी चाहते थे कि नवीन को रिहा कर दिया जाए और सजा मिले मोहन चंद्र गिरी को। नवीन मोहन चंद्र गिरी के खिलाफ अपने पत्नी को रेप की धारा लगाने की लिए कोर्ट के पास जाता है, कोर्ट को रिक्वेस्ट करता है। आखिर में जो जूरी है वो कोर्ट को ये बताता है कि नवीन ये जो हत्या किया है ये अपने एक क्रोध के वशीभूत होके अपने आपा खो के ये किया है, तो वो निर्दोष है। पर जो मैजिस्ट्रेट है वो जूरी से सहमत नहीं होता है, वो ये केस हाई कोर्ट को सौंप देता है। हाई कोर्ट में भी काफी दिन तक ये मामला चलता है और आखिर में मैजिस्ट्रेट नवीन को दीपांतर कारावास दे देता है। पर निचली कोर्ट मोहन चंद्र गिरी के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू करता है मोहन चंद्र गिरी अपने आप को बचाने के लिए चंदननगर में छुप जाता है, क्योंकि चंदननगर उस टाइम पे फ्रेंच कॉलोनी था। फ्रेंच लोग डोमिनेट करते थे चंदननगर में, ब्रिटिश का राज नहीं था। पर आखिर में मोहन चंद्र गिरी को ब्रिटिश पुलिस के हाथ सौंप दिया जाता है और उसको तीन साल की सजा और कुछ पनिशमेंट भी होता है, कुछ जुर्माना भी भरना पड़ता है। उनके मोहन चंद्र गिरी जब सजा पाए तब जनता, जो बंगाल की जनता है, बहुत खुश हुआ। पर नवीन के दीपांतर से वो लोग काफ़ी दुखी हो गए। ये इंसिडेंट इतना तूल पकड़ा उस टाइम पे कि पूरे बंगाल में इसका चर्चा होने लगे घर घर पे। जो बंगाली पेपर थे उस टाइम पे, बंगाल में जो अच्छा खासा पेपर था, न्यूज़पेपर, बंगाली, इंग्लिशमैन, उसमें ये केस की हर दिन की घटनाएं लिखा जाने लगा। काफ़ी नाटक ये घटना को बेस करके बनाया गया। ये एक अति रोमांचक घटना है जो बंगाल की जनता काफ़ी दिन तक इसकी आलोचना करता रहा। नमस्कार।